वेलकम टू जीरो से जिनियस तक इस क्यूज में आप से पुछेंगे साइन्स के 10 परस्न और उसका जबाब भी बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं पहला सवाल है पोटैसियम नाइट्रेट कीस में परयोग किया जाता है इसके लिए आपसंस दिये गए हैं आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पास सेकिंड का समय ज्यादा समय चाहिए तो वीडियो को पॉस कर सकते हैं तो समय स्टार्ट होता है अब इसका सही जवाब है आपसं नंबर चार उर्वारक ओके आगे सवाल नंबर टू पानी के लिए रासायनिक सूत्र क्या है इसका सही जवाब है आपसं नंबर एक एच टूओ आगे सवाल नंबर तीन निम्नली की धातूओ में से कौन सी अन धातूओ के साथ एक मिसरन बनाती है काभी अच्छा सवाल है इसका सही जवाब है आपसं नंबर टू पारा आगे सवाल नंबर चार सोड़ा पानी में सामील होता है इसका सही जवाब है आपसं नंबर तीन कारबन ड़ी अकसाइड आगे सवाल नंबर पाच हावा में नीम्न में से किस गयस की उपस्तिती के कारण पीतल हावा में फीका हो जाता है काफी अच्छा सवाल है आपको यहाँ ज्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक लिजिए इसका सही जवब है option number 3 hydrogen sulfide आगे सवाल number 6 कौन सी गयस ग्रीन हाउस गयस के रूप में नहीं जानी जाती है काफी अच्छा सवाल है नहीं जानी जाती है इसका सही जवब है option number 2 hydrogen को बाकी तीनो को उसके लिए जानी जाती है nitrous oxide, carbon dioxide और methane तीनो आगे सवाल number 4 दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो यहाँ पर किली करके सब्सक्राइब कर लिजी और बेल आइकन को जरूद दबा देजे ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो जल्दी मिले यह चैनल आपके जेनल कमपटिशन के सिलेबस पर और करता है इसलिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद आगे सवाल नमबर साथ वासिंग सोडा का समान्य नाम क्या है इसके लिए आप संस दिये गए इसका सही जवाब है आप संस नमबर तीन वासिंग सोडा का समान्य नाम सोडियम कार्बोनेट है ओके आगे सवाल नमबर आठ प्रित्वी पर उपलबंध सबसे मुश्किल पदार्थ है इसका सही जवाब है option number 4 हीरा आगे सवाल number 9 सबी acid के लिए आम तत्व है इसके लिए options दिये गए है आपको सही जवाब पता है इसका सही जवाब है option number 3 हीड्रोजन हागे सवाल number 10 समुद्र के पानी की ओसत लवानेता कितना होता है इसका सही जवाब है option number 4 आपके लिए एक सवाल है अगर जवाब जानते है तो q4 लिख करके इसका answer आप send कर सकते हैं comment box में निम्न लिखित में से कौन सी pencil में उपयोग किया जाता है तो आपको जवाब पाता है तो q4 लिख करके इसका answer आप send कर सकते हैं उमिद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक किजिए और अपने वार्श्व ग्रूप में जरूर सेयर किजिए धन्यवाद